So hello my dear friends, एक बार फिर से आप सभी लोगों का Target Semester के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से स्वागत है। सभी बच्चों से बड़ा रिक्वेस्ट है कि नाथ पंथ का जो पार्ट वन आप लोग नहीं देखे होगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, या आप जाओगे चैनल पे प्लेलिस्ट सेक्शन में, वहाँ पर आप लोग को पार्ट वन का जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको मिल जाएगा। देखिए जो ये पार्ट टू है ये आप लोग के लिए लेकर आ रहे हैं, जो कि आपका जो End Term Exam है गोरखपुर यूनिवर्सिटी के लिए जो अनिवार्य सब्जेक्ट है, जिन बच्चों ने नाथ पंथ को यहाँ पे चूज किया होगा वो उनके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। वीडियो को पूरा ध्यान से देख लेना। वीडियो अगर पसंद आती है वीडियो को जरूर लाइक कर देना। अगर आप Target Semester पहली बार आए हो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन ऑन करना। आने वाले हर सेमेस्टर की पूरी प्रिपरेशन आपको Target Semester के माध्यम से कराई जाएगी, ठीक है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले बता दें, अगर आप लोग को पूरे जो MCQs हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में चाहिए, सबसे प्लस पॉइंट है कि जो आप लोग के आज का जो वीडियो है ये बाइलिंगुअल यानी इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज के क्वेश्चन मिलेंगे। तो आपको target Gurukul dot com website पे आना है। वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस टाइप का आपको दिखेगा। वेबसाइट के इंटरफेस पे आने के बाद यहाँ पे थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। क्या करो, थ्री लाइन पे क्लिक करना। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पोस्ट का ऑप्शन दिखेगा। सीधे पोस्ट पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। पोस्ट पे जैसे आप सेलेक्ट करते हो यहाँ पे नाथ पंथ का जो यहाँ पे इंट्रोडक्शन है वो आपको दिख जाएगा, ठीक है। नाथ पंथ के इंट्रोडक्शन पे सीधे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने कुछ एड्स वगैरह आएंगे, इसको आपको क्या करना है, सीधे आपको कैंसिल करना है, ठीक है। बिना कुछ किए इसको कैंसिल करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए आप देखेंगे आगे आके कि यहाँ पर आप लोग को पूरे नाथ पंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इन हिंदी मिल जाएंगे। अगर आपको पूरी लिस्ट, पूरी प्लेलिस्ट चाहिए तो यहाँ पे आपको वीडियो फॉर्म में क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। उसके बाद बच्चों यहाँ पे सीधे आप नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे तो यहाँ पर देखिए ये सेम क्वेश्चन आपको इंग्लिश लैंग्वेज में, यानी कि यहाँ पे आपको यहाँ पे नाथ पंथ इंट्रोडक्शन के MCQ जो इंग्लिश में है वो भी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। चलिए आज इन्हीं MCQs को डिस्कशन कर रहे हैं। अगर आप लोग को वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगती है वीडियो को जरूर लाइक कर देना। कंटिन्यू करते हैं और एक ही क्लास को आपको बारीकी से एक क्वेश्चन की गहराई तक लेकर जाते हैं, ठीक है। तो देखिए introduction to Nath Panth by Target Gurukul part two आज की वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहले क्वेश्चन हम स्टार्टिंग करते हैं, शुभारंभ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो इंग्लिश और हिंदी की समस्या आपकी थी, बच्चों को परेशानी थी कि सर बहुत सारे सभी लगभग सभी की बात करें हम तो या तो सारे कंटेंट इंग्लिश में देंगे या फिर हिंदी में देंगे, लेकिन Target Semester जाना जाता है बाइलिंगुअल के लिए। यहाँ पे यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड सबकी फीलिंग का यहाँ पे केयर किया जाता है। सभी बच्चे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इक्वल है। तो यहाँ पर देखिए हिंदी वाले क्वेश्चंस हिंदी में देखेंगे, इंग्लिश वाले बच्चे इंग्लिश में देखते चलेंगे, ठीक है। हम हिंदी में क्वेश्चन बताएंगे क्योंकि दोनों बताने लगेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे इनमें से नाथ संप्रदाय में क्या नहीं है, इनमें से नाथ संप्रदाय में क्या नहीं है। तो फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी यानी गृहस्थों का आदर नाथ संप्रदाय में नहीं आता है, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे अगला क्वेश्चन हमारा है फ्रेंड्स सेकंड नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। तुम्बी ने त्रिलोक समस्या, त्रिवेणी रीन चंदा, बूझो रे ब्रह्म ज्ञानी अनहद नाद गंगा किससे संबंधित है? Friends option number C Gorakhnath द्वारा संबंधित है। तो इस श्लोक को आप गोरखनाथ के द्वारा यहाँ पे आप संबंध दर्शाते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर तीसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है। यहाँ पे उम्मीद करते हैं दोनों लोग को प्रॉपर अपने अपने क्वेश्चन दिख रहे होंगे। इस पीडीएफ को मैंने बता दिया कैसे डाउनलोड करना है, target Gurukul dot com website से पीडीएफ को डाउनलोड करना है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया कैसे पीडीएफ आपको मिलेगा, ठीक है। पीडीएफ के हमारे सारे क्वेश्चन अपलोड है, आराम से वहाँ जाकर पढ़िए, कोई दिक्कत होती है आप लोग बताइए, ठीक। के अनुसार शंकराचार्य के बाद इतना प्रभावशाली और इतना महिमान्वित भारतवर्ष में दूसरा नहीं हुआ। भक्ति आंदोलन के पूर्व सबसे धर्मशाली धार्मिक आंदोलन गोरखनाथ का भक्ति मार्ग ही था, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हजारी प्रसाद द्विवेदी से, से रिलेट करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा ये कहा गया वाक्य है, आपको इसको याद रखना है। ये वाक्य पेपर में पूछेगा तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो स्टेटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, जो आप यहाँ पे बोल रहे हो किसने कहा, किसके द्वारा संबंधित है, इससे आपको दो से तीन या चार क्वेश्चन आपको लगभग पूरे पेपर में चालीस पेपर क्वेश्चन में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड जैसा आप लोगों को मैंने दीनदयाल के बारे में आप लोग को पेपर कराया, आपने देखा वहाँ पे लगभग 80 से 90 परसेंट क्वेश्चन हमारे पढ़ाए हुए आए थे। तो सेम आप लोग अगर अच्छे से पूरे प्ले को फॉलो करते हो, दो तीन पार्ट कल अगर आपकी डिमांड होगी तो एक पार्ट मॉर्निंग तक आपको मिल जाएगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, वो पार्ट भी आपको अपलोड कर देंगे, ठीक है, जिसमें बचे हुए क्वेश्चन सभी आ जाएंगे, ठीक। नाथ संप्रदाय ने परवर्ती संतों के लिए श्रीधराचरण प्रधान धर्म की पुष्टि भूमि तैयार कर दी। जिन संत साधुओं की रचनाओं से हिंदी साहित्य गौरवान्वित है, उन्हें बहुत कुछ बनी बनाई भूमिका मिल गई। उपयुक्त कथन है, यानी उपयुक्त कथन किसका है? तो friends option number D Hazari Prasad Dwivedi द्वारा ये कहा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपने देखा हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा दो आपको स्टेटमेंट मैंने बताया, दोनों स्टेटमेंट को अच्छे से याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन देखो वेबसाइट अपलोड होगा, वहाँ से आप लोग रिवीजन कर लेना, ठीक है। क्लास को अच्छे से देख लीजिए, कोई दिक्कत समस्या हो कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, वहाँ बताइए, ठीक है। नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो फ्रेंड्स यहाँ पे चार ऑप्शन आपको रहेंगे। पहला ऑप्शन जो जोधपुर है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना जोधपुर में हुई थी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, नाथ पंथ के महान संत निम्न में से कौन है? नाथ पंथ के महान संत निम्न में से कौन है? तो friends option number B Bhartrihari आपका राइट आंसर हो जाएगा। भर्तृहरि आपका right answer, option number B is your right answer. Nath Panth के महान संत निम्न में से कौन है? आपने देखा ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गोरखनाथ में के प्रमाणिक ग्रंथों की कितनी संख्या बताई है? आचार्य प्रसाद से यहाँ पे बोला गया, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने गोरखनाथ के प्रमाणिक ग्रंथों की कितनी संख्या बताई? तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर दस, यानी टोटल संख्या कितनी है? दस, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। नाथ पंथ ने किस अवधारणा पर बल नहीं दिया? नाथ पंथ ने किस अवधारणा पर बल नहीं दिया? तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा, नारीश्वरवाद आपका right answer, option number C आपका राइट आंसर हो जाएगा। गोरख जा, गोरख जागायो जग भक्ति भगायो लोग किसने कहा है? यानी कि गोरख जगायो भक्ति भगायो लोग किसने कहा है? तो फ्रेंड्स तुलसीदास द्वारा कहा गया है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए इंग्लिश वाले बच्चे परेशान मत हो, आप लोग के सामने हम लेफ्ट साइड में इसीलिए आपको हिंदी और राइट साइड आपकी इंग्लिश कर दी है। अगर आप लोग को यहाँ भी प्रॉब्लम हो तो वेबसाइट पर जाके आराम से पढ़ लीजिए, ठीक है। निम्न में से गोरखनाथ के गुरु कौन थे? तो फ्रेंड्स गोरखनाथ के गुरु थे मत्स्येंद्रनाथ, ऑप्शन नंबर सी आपका right answer, Matsyendranath is your right answer, ठीक है। गोरखनाथ के गुरु कौन थे? तो फ्रेंड्स आपने देखा। अगला क्वेश्चन है, गोरखनाथ ने स्त्री पाश फांस के किसका उद्धार किया था? यानी गोरखनाथ ने स्त्री पाश फांस से किसका उद्धार किया था? तो friends option number C Matsyendranath आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गोरखनाथ ने किसके योग को लेकर हठ योग का प्रवर्तन किया? गोरखनाथ ने किसके योग को लेकर हठ योग का प्रवर्तन किया? तो ऑप्शन नंबर सी पतंजलि आपका राइट आंसर। क्लियर? योग का बात आती है तो पतंजलि आपको याद आ ही जाएगा इसी तरह, ठीक है, इसको ज़्यादा सोचने की बात नहीं है। हठ योग में ठ का अर्थ है, हठ योग में ठ का शब्द का अर्थ क्या है? तो चंद्र, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर, ठ अर्थ मत चंद्र, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नाथों ने ब्रह्मांडों के किस कर्मकांड पर कड़ा प्रहार किया था? कड़ा प्रहार किया था तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी कर्मकांड, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो ऑप्शन नंबर डी कर्मकांड आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी नाथों ने ब्रह्मांडों के किस कर्मकांड पर, यानी कि कर्मकांड पर आप लोग यहाँ बताए पहले ऑप्शन यानी कि वर्णाश्रम अवस्था, ठीक है, ये आपका राइट आंसर वर्णाश्रम अवस्था। यहाँ पे देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो बोलता है कि अलख निरंजन किस अवस्था को कहा जाता है? अलख निरंजन जो होता है वो सी यानी शून्य समाधि को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। इसी तरह सर्वप्रथम किसने हठ योग का प्रवर्तन कर हिंदी साहित्य में षष्ठ चक्रों का मार्ग चलाया? यानी कि आपका option number B is your right answer, Gorakhnath द्वारा ये कदम उठाया गया। तो आप लोग गोरखनाथ को याद रखोगे, ठीक है। सत्रह नंबर क्वेश्चन बोलता है गोरखनाथ की रचनाओं की संकलन किस नाम से है? यानी कि यहाँ पे बताइए कि गोरखनाथ की रचनाओं की संकलन किस नाम से है? तो friends option number B is your I right answer, Gorakhbani, ठीक है, बी गोरखबानी, ठीक। उम्मीद करते हैं क्वेश्चंस आपके दिमाग में घुसते चले जा रहे होंगे। वीडियो को दो तीन बार देख लेना। Playlist आपको चैनल मिल जाएगी, मैं बार बार Playlist का नाम ले रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे पार्ट वन पार्ट टू दोनों मिल जाएंगे आपको। उसके बाद पार्ट थ्री की आप लोग कमेंट में डिमांड करोगे, पार्ट थ्री भी तुरंत बन के आपके सामने हाजिर होगा। जो क्वेश्चन बचे खुचे सबको उसमें सफाचट कर देंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन है कि संध्याभास या उलटवासी शैली का प्रयोग नाथों ने भी किया है, यह कथन है। तो ये कथन आपका अठारह नंबर क्वेश्चन का ए सत्य आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सत्य आपका राइट आंसर है, ठीक। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि नाथों ने अपने मत का प्रचार किस दिशा में किया? नाथों ने अपने मत का प्रचार किस दिशा में किया? तो फ्रेंड्स उन्नीस नंबर का जो क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर डी पश्चिम उत्तर आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नाथों ने अपने मत का प्रचार किस दिशा में किया? तो पश्चिम दिशा में, ठीक, याद रखना है। बीस नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, ध्यान से देखेंगे। गुरु महिमा, इंद्रिय निर्गय, वैराग्य कुंडनी जागरण आदि का महत्व किस साहित्य के अंतर्गत मिलता है? तो ऑप्शन नंबर बी नाथ साहित्य के अंतर्गत मिलता है। नाथ संप्रदाय को पढ़ रहे हो तो जो साहित्य है इसको भी आपको जानना बेहद जरूरी है। मैंने बोला स्टेटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। यहाँ पे आप मत्स्येंद्रनाथ या फिर आप लोग यहाँ पे गोरखनाथ को अच्छे से पढ़ लेना, आराम से सारे क्वेश्चन इसके अंदर से फंसेंगे, ठीक है। बालनाथ कौन है? बालनाथ का ऑप्शन जलंधर नाथ आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी जलंधर ना, जलंधर नाथ, ठीक है। जो बेसिक क्वेश्चन है आप लोग देखोगे नाथ संप्रदाय के, वो पार्ट वन में है, वीडियो देख लेना। उसके बाद जो आपका पार्ट टू है, पार्ट थ्री में जो एडवांस लेवल क्वेश्चन होंगे वो भी हम डिस्कशन कर लेंगे। कमेंट में बता देना प्लीज़, हमें पता नहीं अभी कितने बच्चे हमारे व्यूअर्स हैं, हमारे स्टूडेंट्स हैं जो चैनल पे हैं, जिनको डिमांड है, तो वो बताएंगे, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोग एक्शन लेंगे, ठीक। जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे यह पंक्ति किसकी है? जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे यह पंक्ति किसकी है? तो friends option number A Machhindranath, Adinath, Gorakhnath या फिर सराफा। तो फ्रेंड्स आप लोग का राइट आंसर मच्छिंद्रनाथ आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि काफिर बोध किसकी रचना है? काफिर बोध किसकी रचना है? तो फ्रेंड्स आप लोग का गोरखनाथ द्वारा रचना है, उनकी द्वारा रचित गई है, तो आपका गोरखनाथ राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन है गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ का वास्तविक नाम था। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर देख लीजिए, पहले पार्ट में मैंने बताया, तो इस पार्ट में देख लीजिए गोरखनाथ के गुरु कौन थे? मच्छिंद्रनाथ, इनको भी याद रखना, ठीक है। गोरखनाथ के गुरु मच्छिंद्रनाथ का वास्तविक नाम क्या था? तो आपका बी जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी विष्णु शर्मा, ठीक, राइट, ठीक। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है आपका है वो उसमें हम डिस्कशन करेंगे। पहले आप देख लीजिए कि इस किस विद्वान के अनुसार गोरखनाथ कांगड़ा के निवासी थे? किस विद्वान के अनुसार गोरखनाथ कांगड़ा के निवासी थे? तो friends option number C doctor Bachan Singh द्वारा इन कहा गया, इनके द्वारा ये मानना है कि गोरखनाथ कांगड़ा के निवासी थे, ठीक। Option number C is your right answer. इस वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन मैंने डिस्कशन किया, 25 क्वेश्चन आपको वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे। अभी हम शाम तक कोशिश करेंगे आप लोग की डिमांड के अकॉर्डिंग जो बचे हुए टोटल ये क्वेश्चन हैं ये पूरा पीडीएफ आप लोग को वेबसाइट पर अपलोड मिल जाएगा। वेबसाइट जाकर चेक करते रहें। कोई भी दिक्कत समस्या होती है Target Semester आपके साथ है, बस कमेंट में बताइए, सारी समस्याओं का समाधान यहाँ पे किया जाएगा। आने वाले B A, B Com, B S C, L L B, B L L B सभी की प्रिपरेशन आपको यूट्यूब के माध्यम से कराई जाएगी। Thank you. Video को सब्सक्राइब लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब।